अधार कार्ड से जुड़ूई एक अहम जनकारी के बारे में सिम कार्ड लेना हो आपके लिए अधार कार्ड अब हर छोटी से बड़ी कामों के लिए ज़रूरी एक दास्ता बेट हो गया है। पिछले छाश महिने में आपके अधार कार्ड का इस्तमाल कहां कहां हुआ है। आप अपने अधार को अपने घर से अराम से इसे बैठ कर चेक कर सकते हैं, इसका इस्तिमाल कहां कहां किया गया है, तो चलिए इसको हम जानते हैं आगे पुरी बिस्तार से कि किस किस तरह से हम पुरे प्रोसेस को समझेंगे कि अधार कार्ड जो है कहां पे हमारा इस्तिमाल कि हिस्ट्री लिखा हुआ है दिखाई देगा जिस पर आपको किलिक कर रहा है इसके बाद आपके सामने दो पेज आएगा उसमें आपके अधार नंबर और सिक्रूटी को डालना होगा इसके बाद आप सेंड ओटीपी पर बटम दबाएंगे इसके बाद आपकी रेजिश्टर म मोवाइल नंबर पर वरिविकेशन के लिए ओटीपी आएगा आपको ओटीपी समिट करने के बाद उस पर किलिक करना है इसके बाद आपके सामने और डेट रेंज और ओटीपी मांगा जाएगा ये तीनों जो है आपके अस्किन पर उसमें साप साप दिखाई देगा इन पूरा लिस्ट जो है आपके सामने दिखाई देने लगेगा अधार का पूरा रिकाउड देखने के बाद अगर आपको लगता है कि आपके अधार का गलत इस्तमाल किया गया है तो आप इस पर कंप्रेंड कर सकते हैं इसके लिए टॉल प्री नंबर भी धारे किया गया है या फिर आप help at the rate uidai.gov.in पर लिखित में सिकायत कर सकते हैं, mail कर सकते हैं तो दो तरीके हैं अगर आपको लगता है कि आपके अधार का गलत इस्तमाल हुआ है यानि कि इन इन जगों पे आपने अधार का इस्तमाल नहीं किया उसके बाबजूद इन जगों पे लगता है कि आपके अधार का इस्तमाल हुआ है तो आपको दो तरीके हैं एक तो 1947 पे आप सिधा नंबर पर डाइल कर सकते हैं और अपनी सिकायत कह सकते हैं दूसरा है आप लिखित में ये mail कर सकते हैं उसका email id है help at uidai.gov.in इन दोनों पे आप जो है सिकायत कर सकते हैं साथ साथ आपको या भी जान लेने चाहिए कि अगर आपके परिवार में किसी भी व्यक्ति की मिर्टी हो जाती है तो आप उनके अधार कार्ड को बंद करवा सकते हैं साथ ही अगर उस व्यक्ति के नाम से अधार से जुलुवे किसी सरकारी योजना का सबसीडी या पर लाब उठा रहे हैं तो संबंधित भी भाग को व्यक्ति की मौत की जानकारी देनी होगी उसके बाद उस योजना से उस व्यक्ति का नाम हटा दिया जाएगा आप अधार की व्यक्ति के अधार कार्ड को लॉग कर सकते हैं जिससे कि कोई दूसरा व्यक्ति जो है इसका गलत तरीके से इस्तिमाल ना कर सकी तो अधार एक तरह से कहलें कि हमारे जीवन की अब जो है एक अभीन कड़ी के रूप में जुड़ चुका है क्यूंकि अधार कार्ड से ही बैंक के खाते खुलते हैं और बैंक से जुड़ी होई जितनी भी जानकारिया है वो अधार से कनेक्ट हो गई है ऐसे में